हाय फ्रेंड्स, आज फ्रेंडशिप डे है तो इसलिए मेरे तरफ से एक छोटा सा गिफ्ट है आप लोगों के लिए, जो मैं हर ग्रुप में डाल दिया हूँ। इधर लिंक लिख दिया हूँ, आप खाली ये जगह को लिख दीजिए, नहीं तो अगर मैंने लिंक दिया है उसको कॉपी करके ये जगह पे देखिए कैसे डाउनलोड करना है। लिंक को इधर आप पेस्ट कीजिए, फिर एंटर। ठीक है, फिर क्या करना है देखिए, एक बार एंटर करने से ऐसे आ जाएगा। आपको कुछ देर वेट करना पड़ेगा। इधर डिनाई ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, फिर देखिए इधर पाँच सेकेंड बाद येलो कलर का स्किप एट ऑप्शन आएगा। स्किप एट पे आप क्लिक कर दीजिए तो आपको लिंक दिखाई देगा। फिर इधर ब्लॉक ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, फिर से वेट कीजिए। इस तरह कुछ देर आपको वेट करना पड़ेगा। अभी देखिए लिंक आ गया। ठीक है, तो गलती से इधर उधर क्लिक मत कीजिएगा। फिर आप डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देख लीजिए डाउनलोड हो जाएगा। अभी डाउनलोड होने के बाद उस फाइल को हम ओपन करेंगे ArtCAM में। ये ArtCam 9 रिलीफ है, तो किसी भी वर्जन में आप इसको ओपन कर सकते हैं, ArtCam का कोई भी वर्जन में। और कुछ बंदा मुझे रिपोर्ट किया था कि इसका कटिंग सही नहीं है। एक्चुअली देखिए, मैंने इसका कटिंग का जो फोटो दिया हूँ, ये जो आउटपुट आप लोगों को दिखाया था, मैं दिखाता हूँ, वो एक्चुअली इस कटिंग का बेस्ट आउटपुट नहीं है। वो छः एम एम बॉल नोज से कटिंग किया गया है। तो छः एम एम बॉल नोज से जब आप कटिंग करेंगे कभी बेस्ट रिजल्ट नहीं आता है। ठीक है, तो क्लाइंट लोग अपना टाइम बचाने के लिए छः एम एम बॉल नोज से इसका कटिंग किया था, पर इसका बेस्ट आउटपुट आपको चाहिए तो डेढ़ M M taper ball nose use करना पड़ेगा। तो हमें इस तरह का टैपर बॉल नोज यूज करना पड़ेगा जिसका डायमीटर होगा इधर 12 एम एम और ऊपर के जगह होगा डेढ़ एम एम। तो हम कैसे टूल पाथ बनाएंगे देख लीजिए। सपोज ये हमारा डिजाइन है, तो हम टूल पाथ में जाके सबसे पहले जेड रफिंग करेंगे। और ये जो टूल पाथ मैं दिखा रहा हूँ ये वुड के लिए, स्टोन के लिए नहीं है। स्टोन के लिए टूल पाथ अलग होगा, तो देख लीजिए। सबसे पहले सपोज हम पूरा पूरा काटना चाहते हैं तो इधर जाके हम 6 एम एम का एंड मिल से जेड रफिंग कर लेंगे। और हमारा डिजाइन है 18 एम एम और लास्ट में हम डेढ़ एम एम से करना चाहते हैं, तो इधर हम क्या करेंगे, एकदम फिनिशिंग के साथ काम करेंगे, इसलिए हम इसको तीन एम एम करके स्टेप डाउन दे रहे हैं। तो पांच बार जेड रफिंग होगा, लास्ट बार बचा रहेगा। और इधर फीड रेट होगा 120, प्लांग रेट होगा 80। ओके, सिलेक्ट। फिर मटेरियल कितना एम एम होगा, सपोज मटेरियल 25 एम एम का होगा। ओके, फिर नाउ ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, इसके बाद क्या करेंगे, हम थ्री डी फिनिश करेंगे डेढ़ एम एम टैपर बॉल नोज से। तो इधर जाके हम डेढ़ एम एम टैपर बॉल नोज लेंगे, इधर टूल पर नॉर्मल बॉल नोज का ही रखेंगे। ठीक है, और स्टेप डाउन रखेंगे पॉइंट फाइव, फीड रेट रखेंगे 120 और प्लांग रेट रखेंगे 80। ओके, और जब मशीन पे आप चलाइएगा सबसे पहले जो मशीन का फ्लांग रेट है वो बढ़ाइएगा, फिर आप वर्क स्पीड बढ़ाइएगा, मतलब स्पिंडल स्पीड बढ़ा के फिर आप वर्क स्पीड बढ़ाइएगा, नहीं तो बीट टूट जाने का चांस रहेगा। फिर देखिए नाउ ऑप्शन पे क्लिक, तो अभी क्या होगा, किस तरह से ये कटिंग होगा देख लीजिए। इसमें सबसे ज़्यादा बारीक से आपको आउटपुट देखने को मिल जाएगा। देखिए पहले जब जेड रफिंग करेंगे तो इस तरह का रिजल्ट आएगा जेड रफिंग में, देख रहे हैं। फिर आप इसको बॉल नोज से फिनिश करेंगे तो इस तरह का रिजल्ट आएगा, एकदम क्लियर फिनिशिंग आएगा। पर कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि फिनिशिंग नहीं आ रहा है, तो देखिए टाइम बचाने के चक्कर में कुछ क्लाइंट लोग छः एम एम बॉल नोज से इस डिजाइन को कटिंग किया है। ये डिजाइन मैं फ्री में सबको बांट दिया हूँ, आज फ्रेंडशिप डे है इसलिए। तो आप इसको डेढ़ एम एम बॉल नोज से कटिंग कीजिए तो आपको पता चल जाएगा, रिजल्ट अच्छा आ जाएगा। Thank you friends, best of luck, have a nice day.